Hi everyone, welcome back to my channel. My name is Anil और आज से हम एक न्यू सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं ECMA script के ऊपर। सो, देखो, अगर आप फ्रेशर हो, बिगनर हो या फिर आपने कभी जावास्क्रिप्ट पे बहुत ज़्यादा काम नहीं करा तो आप थोड़े कंफ्यूज भी हो सकते हो कि क्या ये कोई नई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, फ्रेमवर्क या लाइब्रेरी है। जी नहीं, ना ही ये कोई लाइब्रेरी फ्रेमवर्क है और ना ही ये कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। ये स्टैंडर्ड्स होते हैं। आपको बताऊंगा कैसे ये स्टैंडर्ड होते हैं, कैसे इनको यूज़ में करते हैं, इनके एडिशन, वर्जन्स और क्या क्या इसमें पढ़ने वाले हैं, सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में पता चल जाएंगी, राइट। और आने वाली वीडियोस के अंदर हम हर एक वीडियो के अंदर एक टॉपिक कंप्लीट करेंगे, उसके ऊपर इंटरव्यू क्वेश्चन, उसका कोड आपको गिटहब के ऊपर मिल जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब बिल्कुल करना बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि ECMA script को ही मॉडर्न जावास्क्रिप्ट कहते हैं और इसके ऊपर बहुत सारे इंटरव्यू क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। आपको इसके बारे में पता होना चाहिए अगर आप एंगुलर रिएक्ट जैसी लाइब्रेरी या फिर फ्रेमवर्क के ऊपर काम कर रहे हो तो, राइट। सो देखो, अब जैसे मैंने आपको बताया कि, कि अगर आपने कभी ECMA script के ऊपर, जावास्क्रिप्ट पे कभी काम नहीं करा तो यहाँ पे थोड़े कंफ्यूज हो सकते हो कि यहाँ पे E S six seven eight nine ये क्या है। देखो, ECMA script के अपने एडिशंस निकलते हैं हर साल के अंदर, राइट। तो इसको हम कहते हैं ECMA script का सिक्स एडिशन निकल गया, सेवन्थ एडिशन निकल गया, एट्थ, नाइन्थ, टेंथ, और जो नेक्स्ट का मतलब होता है कि जो अपकमिंग अभी एडिशन आने वाला है, राइट। सो इसको कहते हैं। अच्छा, अब आप यहाँ पे ये भी कंफ्यूज हो रहे हो क्या डायरेक्टली सीधा सिक्स एडिशन आ गया, वन टू थ्री फोर फाइव नहीं आए? वो भी आए थे बट वो काफ़ी पुराने हो चुके हैं, अराउंड वो पंद्रह साल पहले आए थे, राइट। और इतने पुराने होने की वजह से उनको इतना कोई पढ़ता नहीं है। ई एस फाइव को थोड़ा बहुत पढ़ते हैं, उसके ट्यूटोरियल्स आपको वीडियो इस वीडियो सीरीज़ के लास्ट में मिल जाएंगे, क्योंकि जो ज़्यादा लोग इंटरेस्टेड होंगे नहीं तो अच्छा नहीं लगेगा ऊपर रखना, तो इसलिए मैंने जो ECMA script five के वीडियोज़ होंगे उनको मैं लास्ट के अंदर प्लेस कर दूंगा, राइट। और वन से लेके जो फोर्थ तक के एडिशन है वो काफ़ी पुराने हैं, वो हम नॉर्मल जावास्क्रिप्ट के अंदर यूज़ करते ही करते हैं, राइट। और जैसे कि मैंने आपको बताया ECMA script को ही मॉडर्न जावास्क्रिप्ट कहते हैं, चीज़ भूलना मत। ओके, सो स्टार्ट करते हैं। ECMA script होता क्या है? देखो, ECMA script के समझने से पहले हम समझते हैं ECMA को। ECMA का मतलब था यूरोपियन कंप्यूटर मैन्युफैक्चरर एसोसिएशन। ये क्या करता था, जो इसके कंप्यूटर्स वगैरह या फिर कोई हार्डवेयर की कोई चीज़ें मैन्युफैक्चर्ड होती थी यूरोप वगैरह के अंदर, वेस्टर्न कंट्रीज़ के अंदर कह सकते हैं बेसिकली, तो उनको यहाँ पे स्टैंडर्डाइज करते हैं, उनको एक स्टैंडर्ड दे देते हैं। बाद में इसके अंदर स्क्रिप्ट भी ऐड कर दिया गया और इसको बना दिया गया ECMA script. अब ECMA script क्या करता था, जावास्क्रिप्ट के स्टैंडर्ड को डिफाइन करता था। और ये कब आया मार्केट में, नाइनटीन नाइनटी सेवन के अंदर, राइट। और ये स्टैंडर्ड क्यों देता था? क्या ऐसा थोड़ी है कि कोई पहले जावास्क्रिप्ट कोई स्टैंडर्ड नहीं था, कोई वैल्यू नहीं थी। देखो, स्टैंडर्ड भी था, वैल्यू भी थी, बट होता क्या था, जैसे ही जावास्क्रिप्ट बनी मार्केट के अंदर बहुत सारे ब्राउजर्स आ गए, हर एक ब्राउज़र अपनी अपनी चलाएगा तो फिर कैसे चलेगा? देखो, हर ब्राउज़र के अंदर पहले से जावास्क्रिप्ट इंस्टॉल्ड होती है और हर ब्राउज़र अगर अलग अलग जावास्क्रिप्ट इंस्टॉल कर लेगा तो हम वेबसाइट को एक ब्राउज़र से के ऊपर सही चलाएंगे तो हो सकता है दूसरे के ऊपर ना चले, दूसरे पे चलाएंगे तो तीसरे पे ना चले। इसीलिए उनको एक स्टैंडर्ड मेंटेन करने की जरूरत पड़ी, तो उन्होंने एक स्टैंडर्ड बना दिया और इसी को कहते हैं हम ECMA script. और इसी को हम मॉडर्न जावास्क्रिप्ट भी कहते हैं, क्योंकि हर साल ये कुछ ना कुछ नया फीचर लेके आते रहते हैं। एक फीचर का आपको एग्जांपल देता हूँ। पुराने टाइम में हम यूज़ करते थे जावास्क्रिप्ट के अंदर वार, एक वेरिएबल इस तरीके से डिफाइन करते थे, बट आज हम इस तरीके से भी डिफाइन कर सकते हैं और इस तरीके से भी डिफाइन कर सकते हैं, लेट एक करके भी डिफाइन कर सकते हैं। इसके बारे में जो वीडियो आएगी मेरी, एक कंप्लीट वीडियो आएगी। मैं जस्ट आपको एग्जाम्पल देना चाहता था कि किस तरीके से ये चीज़ें चेंज हो रही हैं, राइट। सो ये मैं आपको बता चुका हूँ कि जावास्क्रिप्ट को स्टैंडर्ड देता है फॉर डिफरेंट डिफरेंट ब्राउजर्स। अब इसको नोड के अंदर भी यूज़ करने लग गए हैं क्योंकि स्टैंडर्ड से इन्हांसमेंट्स मिलते हैं इसको, और इन्हांसमेंट कई बार स्पीड भी अच्छी करते हैं, कोडिंग की रिलायबिलिटी भी बढ़ाते हैं, राइट, इसीलिए। और जैसे कि मैं बता चुका हूँ ये कोई फ्रेमवर्क या लाइब्रेरी नहीं है। अब थोड़ी हिस्ट्री की बात कर लें। जो फर्स्ट टाइम हम ये इंट्रोड्यूस हुआ था तो 1997 के अंदर हुआ था, अराउंड 23 ईयर अगो कह सकते हो आप मोटा माटी। जो फर्स्ट एडिशन आया था ये इसका जून 1997 के अंदर आ गया था। ECMA script जो कि जो सिक्स एडिशन आया था इसका, उसको हम ये 2015 के अंदर आया था, राइट, अराउंड फाइव ईयर पहले कह सकते हो। और जो ECMA script 5 आया था वो 2008-9 के अंदर आया था, तो वो काफ़ी पुराना है, ज़्यादा लोग पढ़ते नहीं है। स्टिल मैं आपको उसके वीडियोस दे दूंगा, बट फोर से पहले वीडियो देखने का कुछ मतलब भी नहीं है और वो हम यूज़ भी अभी नहीं होते हैं इतना, वो नॉर्मल जावास्क्रिप्ट के अंदर ही यूज़ हो जाते हैं। और जो करंट एडिशन है इसका जून ट्वेंटी ट्वेंटी के अंदर आया था, E S eleven, right. So ये इसके बेसिकली स्टैंडर्ड से हम क्या कवर करने वाले हैं। देखो जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ ई एस सिक्स और उससे जो ऊपर के सारे वर्जन हैं सारे उनके इंटरव्यू क्वेश्चंस, कोड वगैरह, प्रोग्राम फीचर सब के सब, राइट। और जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ कि जो फाइव रहेगा उसके वीडियोस आपको लास्ट में मिल जाएंगे। मैं मोटा मोटी टॉपिक की बात करूँ, देखो बहुत सारे टॉपिक हैं इनके, मेरे हिसाब से फिफ्टी वीडियो तो आराम से आएंगी इनकी, राइट। तो यहाँ पे देखो लेट कॉन्स्ट ये टॉपिक है कि लेट कॉन्स्ट और वेरिएबल में क्या डिफरेंस होता है, बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है जो इंटरव्यूज़ के अंदर पूछ लिया जाता है। Arrow function, classes, promise, test parameter, spread parameters भी होते हैं, एरे प्रोटोटाइप्स होते हैं, स्टार स्टार ऑपरेटर ऑपरेटर्स कहते हैं, star star equal to operator भी होता है, shared memory, async await, symbol prototypes होते हैं, और भी बहुत सारी चीज़ आने वाली हैं जो हम सीखेंगे, राइट। सो ये आपको कम्प्लीटली मॉडर्न कर देगा ये कोर्स और जावास्क्रिप्ट के अंदर। सो इसको बिल्कुल मत छोड़ना, राइट। अगर आप कुछ और पढ़ रहे हो साथ में तो वो भी पढ़ लो, जैसे कि मैं रिएक्ट की सीरीज़ भी साथ के साथ में फुल लेके आऊँगा और ये वाली भी सीरीज़ ही साथ के साथ में चलेगी। मैं ट्राई करूँगा कि एक रिएक्ट और एक एक्मा की दो वीडियो डेली की डेली आ जाए, सो मिस मत करना। और बाय बाय, टेक केयर।